Tryst with destiny का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Tryst with destiny जो है वो भारत के जो पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, उन्होंने जो आज़ादी की पूर्व संध्या यानी कि 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को शाम को जो भाषण दिया था, उस भाषण में ये एक फ्रेज़ यूज़ किया गया था, Tryst with destiny. तो यहाँ पर Tryst का मतलब होता है भेंट या पहले से ही निश्चित कोई मुलाकात होती है उसको हम Tryst कहते हैं, और destiny का मतलब होता है भाग्य या तकदीर। तो उनका कहने का मतलब था कि आज वो समय आ गया है जो हमने पहले ही मुलाकात निश्चित की थी, यानी कि आज़ादी से मिलने का जो समय आ गया है या जो हमारा भाग्य है या जो तकदीर है उससे मिलने का समय आ गया है, जिसकी हमने पहले जो है उसको निश्चित कर लिया था। यानी पहले हमने जो उसके लिए आज़ादी के लिए जो भी प्रयास किए, जो भी एफ़र्ट्स किए, उन सब एफ़र्ट्स की वजह से, उन सब प्रयासों की वजह से आज वो दिन आ गया है कि जब हम भाग्य से मिल रहे हैं। और Tryst को यूज़ करने का उनका मकसद यही था कि ये हमने पहले ही तय कर लिया था, यानी कि हमारे जो अब तक के एफ़र्ट्स हैं, जो भी आज तक जिन भी लोगों ने आज़ादी के लिए संघर्ष किया, उन सब के प्रयासों से ये पहले से ही तय था कि एक दिन हम यहाँ पर पहुँचेंगे या आज़ादी से हमारी मुलाकात होगी, और आज वो समय आ गया है, तो उसी के लिए उन्होंने इसका इस्तेमाल किया था।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।